हाय फ्रेंड्स, मैं कुंदन कुमार, हमारे चैनल K K Earning Tricks आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए फिर से न्यू एंड फ्रेश वीडियो लेकर आ चुका हूं। जैसे कि इस वीडियो के थंबनेल पर आपने देख लिया फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं redmil business mall की e-KYC Panding Problem Solve. यानी कि आप जो केवाईसी करते हैं, आपकी e-KYC स्टेटस पेंडिंग रह जाती है, दो से तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन भी हो जाते हैं, वो प्रॉब्लम आपका लगातार शो करता है, आप उसकी ए पी एस यूज नहीं कर पाते हैं। तो उसी का सोल्यूशन लेकर के मैं आ चुका हूँ कि कैसे आप इंस्टेंट के अप्रूव करा सकते हैं दस से पंद्रह बीस मिनट के अंदर। तो पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। अगर आप भी, आपका भी ये प्रॉब्लम है तो इस प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो अब चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन घंटे को ऑन कर देना ताकि हर वीडियो की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये redmil business mall application है फ्रेंड्स, इसके बारे में आप लोग जानते ही होंगे। अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दूं थोड़ी सी इसके बारे में, और अगर अधिक जानकारी और लेना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को विजिट करके रेडमिल की सारी वीडियोज़ देख सकते हैं। तो आपको redmil business mall में ये सारी यहाँ पे सर्विसेज मिल जाती हैं। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं redmil business mall की जो है जैसे प्रोसीड कर रहे हैं तो हमारे यहाँ पे ट्रांजैक्शन आ रहा है। तो ये हमारी आईडी पे ये प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमारा ये फ्रेंचाइजी आईडी है फ्रेंड्स, मैं काफ़ी दिनों से लगभग पिछले दो से ढाई साल से मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो हमारी नहीं है। हमारे एक रिटेलर हैं जिनका आज आईडी बनाया गया था, आज नहीं दो से तीन दिन पहले ही आईडी बनाई गई थी और उसका ये केवाईसी प्रॉब्लम था। देख सकते हैं उन्होंने हमें व्हाट्सअप किया था, ये आप देख सकते हैं उन्होंने WhatsApp your video KYC requested है अंडर प्रोसेस कुछ इस लिख करके उसके आया है। उसके बाद वो बता रहे पेंडिंग से अप्रूव करवा दीजिए। उन्होंने हमें ये मैसेज किया कि पेंडिंग से अप्रूव करा दीजिए। तो उससे हमने एक बात पूछी कि भाई ये आप कितने दिन पहले ये केवाईसी किया हो, तो उन्होंने बोला कि भाई हमने इसकी जो केवाईसी की है वो आज से दो से तीन दिन हो चुका है केवाईसी किए, तो इस प्रकार से प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, हमें अभी तक अप्रूव नहीं हुआ। तो उसी का सोल्यूशन मैंने आज सोचा कि चलो यार अगर उसका सॉर्ट आउट हो जाता है, उनका मैंने सॉर्ट आउट कराया, उसका सॉर्ट आउट होकर के उन्होंने उसकी केवाईसी कंप्लीट होकर के वो वर्क कर रहे हैं अभी, तो वो सॉर्ट आउट बहुत ही आसान तरीका से करा लिए हम लोग। तो वो सॉर्ट आउट आप लोग कैसे करा पाएंगे इसी के बारे में आज के इस वीडियो में बताने वाला आप लोग को। तो सॉर्ट आउट कराने के सेम तरीका फ्रेंड्स, तो उसमें मैं सबसे पहले तो आप लोग को बता दूं पेंडिंग कितने टाइम तक रहता है। पेंडिंग के प्रोसेस है फ्रेंड्स, जिस दिन आप केवाईसी करते हैं उसके ट्वेंटी फोर आवर्स तक तो आपका होगा ही नहीं। ये आप दस से पंद्रह मिनट से देख करके आए हैं वीडियो को, तो उसके लिए सॉरी फ्रेंड्स, क्योंकि दस से पंद्रह बीस मिनट में तभी होगा जब उसका पीरियड टाइम यानी कि चौबीस घंटे उसका पार हो जाएगा, तभी आप पंद्रह से बीस मिनट में करा सकते हैं। तो पहला चौबीस घंटे तक आपको वेट करना ही होगा। चौबीस घंटे जैसे आप वेट करते हैं उसके बाद का जो प्रोसेस अगर नहीं होता है, तो अगर आप जिस दिन केवाईसी के उस दिन अगर सैटरडे है या संडे है तो उस दोनों दिन को आप छोड़ करके मंडे से आप ट्वेंटी फोर आवर्स आपको वेट करना होगा। क्योंकि आप लोगों को भी पता है फ्रेंड्स कि ए पी एस की जो e-KYC होती है वो बैंक के थ्रू होती है, और बैंक के थ्रू सिर्फ बैंकिंग आवर्स और बैंकिंग डे में होता है। तो बैंकिंग डे आप लोग को पता है कि सैटरडे को हाफ टाइम रहता है, तो उसकी काउंट नहीं की जाती है और संडे का तो काउंट होता ही नहीं है। तो ये प्रोसीजर उसका है। तो वो दो दिन को छोड़ करके बाकी किसी भी दिन आप केवाईसी करते हैं तो उसमें आप ट्वेंटी फोर आवर्स वेट करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका अप्रूव हो जाएगा। और अगर बाई चांस नहीं होता है तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ, उसके लिए है यहाँ पर सपोर्ट वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है, या तो आप यहाँ कॉल बैक के पे जा करके यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर डिपार्टमेंट आप लोग को चूज करना, e-KYC, उसके बाद कॉल बैक करेंगे तो डायरेक्टली आपको हिंदी या इंग्लिश में बात करना, जो भी करना है वो आपको यहाँ पर बता देना है, कॉल बैक आपको आ जाएगा। वो तरीका है। दूसरा तरीका है यहाँ चैट के थ्रू आप कर सकते हैं। यहाँ पर वो जो चैट आपने वहाँ पर स्क्रीनशॉट लिया है पेंडिंग वाले, उसको यहाँ पर अटैच करके आपको डाल देना है। जैसे आप डाल देंगे उससे आपको इंस्टेंट कॉल बैक आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद या तो रेज कंप्लेंट कर सकते हैं, या तो आपका डिस्ट्रीब्यूटर है तो आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर से कांटेक्ट कर सकते हैं, फ़ोन के थ्रू उसको व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं, या तो आपको आपका टीम मैनेजर जो भी है उससे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो इसी तरीके को आप फॉलो करके आप बहुत ही आसानी से पेंडिंग जो आपकी e-KYC दिख रही है उससे सॉर्ट आउट करा सकते हैं। तो ये काफ़ी आसान तरीका था फ्रेंड्स, इसी तरीके को आप फॉलो करके करा सकते हैं। और अगर आपको इस तरीके को आप फॉलो करके आपका e-KYC पेंडिंग हट चुका है तो वीडियो में आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना, और साथ ही साथ जिसका भी पेंडिंग है उन्हें ये वीडियो जरूर शेयर कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो का लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो thank you for watching friend, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।